तो देखे भारत मंदपम की सीधी तस्वीरे आप देख रहे हैं फिलाल देखे भारत मंदपम किस तरीकी से रोश्टी से नहाया हुआ है मनमोग द्रिश्य तो ये खुबसूरत तस्वीरे भारत मंदपम की आप देख रहे हैं राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू अपसे थोड़ दिर में याँ पर पहुँचेंगी और यहाँ पर डिनर का आयोजन किया जाएगा तो ये बड़ी खबर आप देख रहे हैं भारत मंदपम जो आज बढ़ी बाइलेटरल टॉक्स होई जो भारत के लिहास से बड़ी महत्पूर्ण रही बड़ी उपलबदी भारत के नाम रही ऐसे में आप राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू पहुच गई है और एक रात्री भोज ये राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू के काफिल लेकिन उस दौरान भी बड़ी बाते सामने निकल कर आती है तो देखे डिनर की मेजबान राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू है उनका काफिला पहुच चुका है और आपको भारत मंडबब के हम तस्वीरे भी दिखा रहे है जी-20 नेताओं के सम्मान में डिनर का पहुची हुए है दिल्ली में और दिल्ली में किस तरीके से आज पूरा दिन हमने देखा तमाम उपलब्दिया भारत के खाते में आई है ऐसे में यह देखे द्रौपदी मुर्मू की तस्वीरे जो भारत मंडब पहुच चुकी है आपसे थोड़ी देर में यहां पर डिनर की शुरुवात होगी जी ट्वेंटी के सम्मान में जो महाशक्तियां यहां पर पहुची हुए राष्ट्रेध्यक्ष वोर्ल्ड डीर्स पहुचे उनके सम्मान में यह डिनर का आयोजन और इसकी मेजबानी राष्ट्रपती दुरौपदी मुर्मू कर रही है तो यह करते हैं जिसकी तारीव यहां आया हुआ हर एक व्यक्ति करता है जिसका मुरीद हर कोई हो जाता है कैसे हम एक भारत की ऐसी तस्वीर को सामने रखते हैं भारत मंडपम विशेश तोर से इसलिए तयार किया गया महीनों की मैनत नट्राज की बड़ी सी मूर्ती लगाई गई विकास और पराओं को किस तरीके से जोड़ना है किस तरीके से आगे रखना है यह भारत ने दिखा दिया है और देखें नट्राज की तस्वीराप लगाता है देख रहे हैं संदीब बोल हमारे सयोगी भारत मंडपम से मासा जोड़ रहे हैं संदीब अब से थोड़े देन में डिनर की शुरुवात हो जाएगी द्रापदी मुबुवावर पहुंच चुकी अभी फिलाल क्या कुछ तस्वीर है भारत मंडपम से जो है राश्पती की तरफ से जो भोज दिया जा रहा है उसके लिए पूरी तयारी है और इस वक्त जो रात को जो इस वक्त रौशनी है वो अपने आप में बता रहा है कि किस तरीके से इस भारत मंडपम को सजाया गया है दुनिया की नजर इसके उपर है दुनिया देखना चाहती है जी ट्वेंटी के उस आयोजन स्थल को जो की इस वक्त सब की सुर्ख्यों में है और इस वक्त तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरीके की लाइटिंग इस वक्त यहाँ पर की गई है पूरी तरी से सब्सक्राइब है जो जिस पर हम लोग सद्यों से चले आ रहे हैं वह आज भी हमारे लिए वैसे ही कायम है और इस वक्त आज शाम को जो डिनर है उस डिनर की तैयारी इस वक्त पूरी हो चुई लाइटिंग पर बहुत ज्यादा फोकस किया गया है इस वक्त लाइटिंग त जब यह इवेंट होगा शाम को जब यहाँ पर गेस्ट आएंगे तो किसी भी तरीकी कोई चूक नहीं होनी चाहिए और तस्वीरे आपको साफ नजर आ रही है कि किस तरीके से तिरंगे के रंग में यानि कि तिरंगे के रंग में इस पूरे भारत मंडपम और उसके नीचे जो भी पूरा एरिया है जहां पर की जो अलग अलग जो स्ट्रक्चर्स तैयार किये गए हैं वो सारे के सारे यहां पर आप सामने देख सकते हैं कि कितना खुबसूरत यह भारत मंडपम लग रहा है खास बात यह है कि अभी तक दिली के जो कह सकते हैं कि दिली की पहचान के तौर पर जो है लाल किला और उसके बाद इंडिया गेर, प्रेजिजेंट हाउज, संसत भवन इन सब को देखा जाता था अब तो भारत मंडपम भी एक स्पॉर्ट है एक पहचान के तौर पर दिली में सापित हुआ है और यह जितना खुबसूरत बनाया है, जितना भव्य बनाया है, चायद जीत है. जहां दूर तक उसकी छवी रहती है, इसलिए इसका नाम भारत मंडपम, जिसके नीचे पूरा भारत समूहित आपको दिखाई देगा, जहां हर राज्य की आपको कुछ तस्वीर जलकियां दिखाई देंगी. आपसे थोड़ दिर बाद रातरी भोज शुरू हो जाएगा. तो देखिए भारत मंडपम पूरे तरीके से तयार है, खंड भारत की तमाम तस्वीरे आपको इस भारत मंडपम में नजर आएगी और देखिए पहचान भारत की क्या है, उन शक्तियों को भी आप देख पा रहे हैं, अकला कृतियों को भी देख पा रहे हैं, द्रौपदी आप देख रहे हैं भारत मंडपम भारत की चवी जहां आपको दिखाई दे उभरता हुआ आपको भारत दिखाई दे जिसको आप देखें तो दूर से ही समझ सके यहां आपको संस्कृति विरासत हमारी दिखाई देगी विक्सित होती हुई संस्कृति दूसरी तसवीर आप कि बाइलिटरल टॉक्स रही कई ऐसे डेलिगेट्स रहे कई ऐसे महमान रहे जिन्होंने इस बात का जिक्र किया कि हम मुरीद है इस बात के कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने जिस तरीके से जी ट्वेंटी का ये पूरा का पूरा जो इवेंट है वो ऑगनाइज किया ब तो देखिए लगातार हम आपको तस्वीर दिखा रहे हैं आप अपसे थोड़ी देर बाद में राश्पती द्रौपदी मुर्मू के साथ में सबी खास मेहमानों को देखेंगे जब रात्री भूत गा आयोजन किया जाएगा और प्रधान मंत्री नरेंद मोधी वहाँ पर मौझूदी है भारत मंडपम का जिक्र बार-बार इसलिए किया जा रहा है देखिए भारत मंडपम इस बात का गभावा बन रही है कि G20 के कितने महमान बड़े-बड़े महमान यहाँ पर आते हैं वो भारत को इस तरीके से शायद पहले कभी ना देखते हो लेकिन आज वो देख रहे हैं वो इस विवस्था के मुरीद हो रहे हैं वो इन तरीकों के मुरीद हो रहे हैं और वो मुरीद इस बात के हो रहे हैं कि भारत नकिवल अपनी बात करता है, भारत जब बात करता है तो सब की एक साथ बात करता है, वो वसुदेव कुटुमबकम में विश्वास रखता है, प्रधान मंत्री नरेंद मोदी की खास बात इ तो में एक ही साथ कर सकते और उसमें हम विकास कभी भी युद्ध की नीती से तो नहीं कर सकते तो देखें ये तस्वीरे आप भारत मंडबम की देख पा रहे हैं अपसे थोड़ी देर के बाद जो है रातरी भोज उसकी शुरुवात हो जाएगी तमाम जो राश्ट्रे धाक्षिन के सम्मान में ये रातरी भोज रखा गया है प्रदान मंद्री नरेंद्र मोदी को भी आप देख रहे हैं द्रौपदी मुर्मू को भी देख रहे हैं भारत मंडबम की आलो की तस्वीरे भी आप देख पा रहे हैं तमाम राज्यों की तमाम जो है आप भारत मंडपम में इस वक्त देख पाएंगे कि किस तरीके से हम जो विदेशी मेहमानिया पर पहुँचे हुए हैं, भारत की संस्कृति से उन्हें रूबरू करवाएं, इसका खास खयाल रखा गया है, मेजबानी में भारत कोई कमी ना रखे, इसका भी खास खयाल रखा गया और ऐसे में क्यूकि आज G20 की जो पहली बैठके हैं, यहां पर हुई हैं, महाशक्तिया, महामिलन जो हुआ हैं और तमाम जो राष्ट्रे इत्रक्ष यहां पर पहुँचे हुए हैं, वो भारत की छवी को किस तरीकी से देख रहे हैं, क्यूकि जैसे जैसे देश आगे बढ़ रहा है, प्रधान मंतरी नरेंदर बोधी के निरतित्र में वैसे वैसे भारत की छवी, भारत का कद, डिप्लोमेटिकली तो बड़ा ही है, वैश्विक पतल पा भी भारत ने कई तमगे या यू कई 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 उपलब्धी आपने नाम किया और ऐसे में आज जिस ये दिल्ली का दर्बार या यू कई भारत मंडपाम जो तमाम राश्य धक्षों के स्वागत के लिए सजा हुआ है, अपने आप में भारत की छवी को, उनकी उपलब्धी को और ज्यादा आगे बढ़ाता है, और ऐसे में खास दिनर का योजन किया गया है, खास मेहमानों के लिए विकास की जो एक तस्वीर भारत ने पेश की है, क्योंकि प्रणान मंत्यू नरेंदर मोधी हमेशा कहते हैं कि हम मदर अवजबन